कलाकार की कलाकी कोई कीमत नहीं होती लेकिन एक कलाकार को अपनी कला को जिन्दा रखने के लिए बहुत बड़ी कीमते अपने जीवन भर में चुकानी पड़ती है क्योंकि कलाकार कोई ऐसे ही नहीं बन जाता हाथ में पैंसिल पकड़ लेने भर से कोई जित्रकार नहीं बन जाता हाथ में ब्रश पकड़ लेने से कोई पैंटर नहीं बन जाता इसके लिए बहुत लंबी सादना करने पड़ती है बहुत लंबी तपस्या करनी पड़ती है तब जाकर आपकी कला का जमाना दिवाना होता है तब जाकर आपकी कला को पहचान मिलती है आज एक ऐसे ही कलाकार से हम आपको रूबरू करवाने वाले हैं जिन्होंने अपनी कला को दस साल से भी जादा का समय दिया है दिन रात उन् के बारे में आपकी कंदर्ष के को लेकर शंधर्झ के बारे में तो मनेश जी आपका बहुत-फ़ल श्वागत एसी कर शंदेश के इसमनच का बहुत-बहुत धन्यवास है जो आपने तो इसके पीछे की कहानी क्या है यह सब तो आज हमारे दर्शक भी देख रहे हैं हम भी देख रहे हैं लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि यह सब शुरू कहां से यह यह स्टार्टिंग है नो देविदाले सद्धा से शूर्वा वहां से वा अच्छा और वेशे मैंने जो अपन अच्छी पैंडिंग है यह सिक्षक जब मोट्वेट अपने को करेंगे तो यह तो अपने उस लाइन में जाएंगे वहां से मैंने इसको अपना जितना टाइम हुआ जितना समय हुआ इसको दिया मैंने बिलकुल हमने देखी जो सबसे पहली पैंटिंग आपने बनाई बीम आज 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 आप काफी मतलब कमर्शिय भी आप कर रहे हैं काफी फेमेस हैं इंटरनेशनल लेवल पर भी आपकी पैंटिंग को आपके आर्ट को पहचान मिली है तो यहां तक का जो सफर है वो भीमराव अंबेटकरजी की पैंटिंग से लेकर आज ओंज बुक अपका ना दर्शकों में भी जाहिर तोर पर बहुत सारे ऐसे नन्य कलाकार होंगे बहुत सारे ऐसे इस्ट्रगिंग आर्टिस्ट होंगे जो अपनी आर्ट को पहचान दिलाने की कोशिश कहता है यह बीसे कला के सथर में वेसे डिखें तो बहुत ज्यादा शंगर्स हैं बिल्कु तो तो अपने परेवारे मेरे नुनियाल वाले हैं उन्होंने तोड़ा सपोड किया मुझे तो पड़ाय को मुझे लगा कि पड़ाय में साइधे वीक हैं या मन नहीं है तो अपने इसको करके कुछ ऐसा करें ताकि अपने गाउं का भी नाम रोसन हो अपने माता पिता का भी हो इसको फुल टाइम दिया है उसके बाद नो दे मुझे जादा अचीवमेंट नहीं मिला थ तो तो आज यहां तक नहीं को साइधे उस टाइम मुझे पुरा लगता था कि शायद कहीं नहीं अपनी सिक्षक हैं वो मुझे देना नहीं चाहते हैं बच्चे में आता नेगेटिविटी है और मुझे उस टाइम कुछ से ऐसे हैं उन्होंने मुझे बताए भी कि इस लाइ लिए अपने सिक्रावटी है यहां कॉम्पुटिसन होता है यहां मैंने पार्टिस्पेट किया और मेरा मेरा फर्स टाइम मेने मेडल भी पहना था मेरे इच्छा थी कि अपने चलो शट्रुट्विटी बिए लिए लेगने एक मेडल भी पहने उस दिन भी बहुत कुशी यहां कोलेज बहुत हैं अपने सिकर में मुझे हैं मैंने मुंबई में जा के कोशिच की वहां एडियूशन लेकिन इतना नहीं कर पा थे कि वहां अपने रहें प्राइवेट में करें उसके बार में पॉट भीजे से रामपुर्या को भीचाने रहें सब्सक्राइब लिए और साथ में मैंने सूचा एजे गेफ टीचर अपने कुछ से ऐसी करें कि इनकम भी आजे कि वेसे हमारा पालन पॉसन नियाल वाले कर जाते हैं लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि आप ज्यादा बोज बने अपने बिल्कुल और इस कलासे भी दिखाएंगे कि इस कलासे ही हम जूड़के और आज अपने जूब करेंगे तो इसी से करेंगे तो मैंने एजे गेफ टीचर लगसे स्कूल बिदा से सिक्कर में है अपने अपने सर ने मौका दिया यह बहुत बड़ी बात है कि एक 12 के बाद एक किसी को एक टीचर ही मानू आजे गेफ का है इसको मौका देना बहुत बड़ी वाद मौका दिया तो मैंने वहां पढ़ाना इस्कार्ट किया और तीन साल वहां कंटीनू पढ़ाया बच्छों से भी कूब लगा हो गया बच्चे भी इस चीज़ को बहुत पसंद गिया और अपने गाओं के बच्चे हैं और आज ऐसी स्टूडेंट हैं जो मैं इसकेच बनाता हूं उसी क्वालिटी उसी हिसाब का इसकेच वह भी बना लेते हैं और नेश्मेंट पर पहुंचे हैं तो उनकी पेरेंस और भी कहते हैं कि अब सब गयने लगए कि हमारे बच्चे को भी आके लेक्चे को गाओं में चीज़ कम है लेकि मैं मानता हूं कि जिसे है चीज़का अभयान चलता है इस चीज़का भी अभयान चलाएं ना जो भी गर गरमें खुजाएं और ये जरूरी बेसे करना म्यूजिक है पेंटिंग इन शेयर दिमाग भी चान्त होता है फिर गुरा फातिम हैं नहीं जाते में रियल तो यह थोड़ा बजमास है पड़ाय के लाइक नालाइक है जो कि आज वहाँ इसकुल में जाते हैं तो इसा नहीं सुनने को मिलता है तो मैं तो यह मानता हूं कि टीचर भी मौका देते हैं इस्टूडेंट को तो वह भी हो सकता है इस्टूडेंट कहां पहुंचे और उसके बाद अपने खुद को पिछे नहीं अखना यह थी अपने को सफलता नहीं मिली मैं तो यह देखा है उस टाइम नोदे मेरे भी मन में कि यह दो आवाड हैं मिलता नहीं कितनी मेहनत है अपना स्कुल में नाम भी है एक बार एस वर भी हुआ था कि मैं 12 कलास में था मुझे अवाड नहीं मिला और टोर चाईम बेजिती वालत हो गया कि कोई ना आज ने तो कल आएगा और अभी मुझे देखने को आप भी देख सकते हो कि कुछ अच्छ तक ठीक है ज्यादा बेस्ट नहीं मानता कि मेरे जो सिक्षक उन्हों नहीं भी का अपने काम को कभी बेस्ट मत मना अच्छ लगे रहो उसमें जितना आपको लगे और वो क के रूप में जाके बच्छों को ज्यादा ज्यादा सिक्षेद हूं और गाउं में जो कलाकार छुपे हुए हैं उनको बाहर लेकर आए जितना हो सगया भी मैंने एक अभियान यह भी चलाया है जो इसकेच में बनाता हूं उसका जो पेमेंट आता है उसका हाप में उन बच पेमेंट उन बच्छों को आगे लेकर आएंगे कॉंपिटिशन में बताएंगे कुछ चीजें उनको चाहिएंगे तो नॉर्मल अपन दे सकते हैं तो कला के साथ में मुझे पेसों से ज्यादा लगाउने हैं मुझे यह है कि एक कलाकार है और कलाशी ही पेसे लेकर और लेकिन अपने शेखावाटी में हम देखें तो मतलब ज्यादा तर पेरेंट्स है वो अपने बच्छे को डॉक्टर इंजीनियर या गवर्मेंट जॉब में इसी तरीके से सक्सेस्फुल देखते हैं अपने बच्छे को आइटिस्ट या स्पोर्स में ज्यादा आगे नहीं पड़ाते हैं तो आपको क्या लगता है कि जैसे आप अभी टीचर भी है आप गैस टीचर भी है तो आपको क्या लगता है कि पेरेंट्स हैं या बाकी जो समाज है हमारा वो आपके इस आर्ट को अपने बच्छों के भविश्य के तोर पर कैसे देखता है पहले तो जितने इसकोप है बहुत जाए के पैरेंश में डर होता है कि बचा कुछ से इस एज में नहीं चला जहां जो गोई इस नहीं है कि इसमें है इसकोप है बहुत ज़्यादा है ऐसा नहीं है जिस फार्टिंग जो पे नहीं होता है प्रधाइड्न कम लोग थे अब अचाने के वो इस पूड़ में लग गए तो एक दिन ये भी होगा कि जितने भी बीए पे करेक्ग आए इसमें बीए पे होता है जू तो यह लोग पी कहीं डर्गेंगें और यह राजस्तान की बार करहों कि सेट हो जाएंगें पार्टी तो इसमें सेंटर में फूब जोग आपने डिली जो एक बार उनको लगे कि वही अपना बच्छा गेम्स में है तो एक बार मुखा देने की कोशिश करें उसको पड़ाई सी ज्यादा यह जी लगता हूँ उसमें कर पाए तो मुखा दें पैंडिंग में है तो या तो उन लोगों से मिलवाए उनको जो इसे चैतर में है इसमें जाना चाहता है इस हिसाब से बच्छों की भी सुननी चाहिए और यह पैरेंस नहीं मानते हैं बच्छें के सामने जिदने करें कि वह यह है उनको तेरे तेरे करके दिखाए कुछ को क्रूब कर दिखाने के अपने यह लगता कि कहने से नहीं समझेंगे करेंगे तो उनको कुछ करके दिखाए जैसे मेरे साथ में हुआ था क्वेल्ट करने के बाद मेरा एड्विशन ने करवा दिया था है एरिम इंपेरिमेंट अपनी सिख्कर में है डिप्लोमा होता है जो बचे सुनने पाते है इस्पेशल सिख सक जिनको बहुते हैं कि यहाँ चोड़ी आ गए बीचे में और मैंने पेंटिंग को ही रखा तो इस चीज भी अपने रहेंगे कुछ से अपने यह नहीं कि भी गर्वालों के साथ में बर्तमीजी करें शांती से उनको प्रुप करके दिखाएं तो आज मैंने कुछ से जितना भी किया है तो आज गर्वाले भी कुछ हैं इस चीज को मानते हैं कि चलो यह ठीक आप कर लेगा अपना बिल्कुल सही है और मैं तो गर्वालों को भी यह कहता हूं कि पेशा कुछ नहीं है हाँ पेशा अपनी जरूरत मन जितनी मूल बहुत आउसकता है उतना होना चाहिए लेकिन इतना भी पागल नहीं हो लेकिन सबसे बड़ा मैं मानता हूं कि नाम है बड़ी अनाम है तो बहुत कुछ है आज यह अपने यहां दुनिया से चले भी जाएंगी तो लोग याद गरेंगे और मेरे लिए वो सबसे बड़ी बात है मैं यह चाहता हूं बिल्कुल सही है दुनिया में लोग आपको जैसे में हुसेन साब के बारे में आपने बताया कि जब वो दुनिया से गए तो उनके एक आर्टिकल ने आपको बहुत मॉटिवेट किया जी 2011 की बात है उस ताइम में वो आर्टिकल पढ़ा था कि वह एक ऐसा आर्टिस्ट है जो पैंटिंग में मादम से इतने पेसे कमाए हैं और इतना उनका नाम है उस ताइम उनके पास 50 लुक्जरी गार्डिया तो आप सो सकते हो कितना और प्रारी गार्डिया वह भी अपनी इंडिया में और उन्हें जितने बड़े एक्टर हमके साथ भी काम किया है तो एक आर्टिस्ट होके इतना कर सकते हैं आपन क्यों बिल्कुल जैसे हम यह पर देख पा रहे हैं काफी सारे अवोर्स हैं काफी रिकर्मिशन आपको मिली है तो आप अपने आर्ट के बारे में आप हमें बता आपको में बता हैं किसी का कोपी नहीं होता है कोपी वह उते हैं जिसे किसी का स्केश बनाए वह एक अलग चीज वह देखें लेकिन जहां अपने एक्जिशन लगाते हैं डेली मुंबई जो आर्ट शेल होती है ज्यादा प्राइज में तो उनका यह होता है सब की अलग डि सबसे अलग अगठें हैं मेरे जो सेख सका है वह भी बोलता है जिन उन्हों ने विजिट कियां उन्होंने भी बताए कि आपका जो कर बदनेशन हो वह बेस्ट है और मेरी पैंटिंग में सब्जक्ट एक लेता हो जैसे इंडिया धूल्चर है वो ले लिए मिजिक पे ले ल उठाएं मुजिक है में जोआए सब्सक्राइब रख दिया है उपने पुरानी पैंटिंग हैं उनपने सेट कर देता हूं पर बनाता हूं और टेक्चर होता है एक अपने जो उबार देता है पेंडिंग में या लेट साइड में कहीं उपर की साइड में गोल मिलेगी जो अपने दिवाला जिसको बोलते हैं उस टाइब का वो सभी पैंडिंग में मिलती है उससे गया थोड़ा थेडि एफेक्ट आता इससे यह सब आपने किया है तो आप तो बहुत सारी जगां पर आप घूमें होंगे अलग-अलग एक्जिबिशंस में अलग-अलग जगां पर अप गए होंगे तो उससे जुड़ा कोई किस्सा आप हमारे वीवर्स के साथ में शेयर करें कि कहीं आप गए और आपको बहु अपना बैक पैक पैंटिंग लेता हूं और वहां पहुंँ जाता हूं तो मैं सब को यह कहना चाहूंगा अपने सोच नहीं लग जाते हूं मुंबई इतनी दूर रहके से जाएंगे क्या करेंगे लेकिन पैंटिंग आई है अपने गुजाना पड़ेगा गूमना पड़ेगा तो मैं सबसे ज्यादा गुमाओं फिरा हूं लोगों से मिलता हूं तो बहुत कोई सीखने को मिलता है विजट के लिए जब मैं फर्फ टाइम गया था एमपी में वहां खूब लोग आये थे और वहां एक आवार्ड फंक्शन होता है जिसमें राजा रगवर्मा आवार्ड बनाई थी तो टेन आवार्ड इसमें प्रेंटिंग सेलेक्ट हूई थी और वहां जितनी वीजट रहे थे उन्होंने तारिफ की थी उस ताइमें बहुत सोटा लगता था थोड़ा डाड़ी बढ़ा लिए बहुत सोटा लगता था थे इसे कहती थी यह बच्छा ही है तो बहुत ज्यादा मोटिवेट और मिलता है और हो सकता है वहां कुछ अपने को नेगेटिविटी भी सुनने को पड़े हैं अब उसको अठा देना है जो अपन पोजिटिविटी जो सुना है उसको अपनाना है तो मैंने ऐसे किया पर आगे से आगे मेरे यह सोथ होगी कि अप अपने नगर परिशत बहुना है वहां सकाउट के ततवादान में यह कॉंपूटिशन हुआ था रंगोली का वहां मैंने मास्क बनाया रंगोली से बेसे जिए मैंने बहुत कम बनाता हूं मैं यह बेसे में बताना चाहूंगा मुझे कोई कहता है यह काम तुम्हें मना नही मैं जिए परेंटिस पहले नहीं करता हूं मैं जिमाग में मन में बना रंगोली नहीं बनाया थी बहुत लेकिन मास्क बनाया और उस पे मैंने कोरोना से बत्साओ का संधेश करेंटिंग के मादें से उस पे किया मैंने और वह 25 पिट लंबे 20 अच तोड़ी इतनी ची और यह एक खबर है जिसे अपने अपना सिक्कर है सिक्कर संदेश सब ने जगह जगह पोस्ट की थी और वह पोस्ट गई ओम जी बुक में वह भी एक्ट्व पे रहते हैं उन्होंने मुझे पॉल किया कि आपका इसा कुछ हमने देखा आपने इतनी पड़ी रंगोली नहीं तो आप किसीज का अपरियूटिया और वायमजी में नाम सामितिया बिलकुल आपकी जो अवी शर्मा जी की जो बाल मुखी रामायन है उसको लेकर भी काफी चर्चा हुई मुख्यमंत्री मौदय को भी आपने उसकी प्रति बेजी दी उसका मतलब ये आप ने जो उसमें जो आर्ट आपने बनाया है तो उसके लिए आपने कैसे कॉलबरेशन किया अवी शर्मा जी से फर्स्ट में इसी टाइम की बात है इसी मन्त में साइध एक रिज में है जिन्होंने मुंबई के हैं उन्होंने ओनलाइन करेंटू लिया था उनके नजर में था कि एक एस आर्टिस्ट है बड़ी आहा काम करते हैं तो वह अंके टेस्ट में है अवी सिर्मा जी हमें को इसा आर्टिस्ट है जो इंदा कर सके आवी की जो माता जी पेसे ले लेते हैं उसे इतना नहीं लेकिन अपनी ठीक कुछ से फरेम्य करते हैं और यह वेसे द्रम से रिलेटेट हुई है और मैं चाहता था मेरे दिमाग में यह आया कि अपनी पचाजार लाग रुपय भी ले ले लेते हैं अतना माइन ने रहे गाए जब वो अपनी पैंटिंगे उस बुक में चप जाएगी तो यह मानू उसकी कोई किमत नहीं है कोई किमत नहीं क्योंकि जहां जहां जाएगी अवी के साथ मेरा भी नाम जाएगा तो मैंने यहां कर देए और उनको साथ एक महिने में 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 बहुत बारिक पाम था ब्लेक पैंट से जो अपनी जैल प्लेक पैन आता है उससे मैंने उसके काम को किया उसमें 22 पैंटिंग है तो उन्होंने काम भी बहुत पसंद आया और मेरे लिए बहुत बड़ा चीमेंट है कि एक बुक में आब वो जहां जाएगी उसाथ में अपना काम भी जाएगा और अवीजी ने भी उस बुक में लिखा भी है खासावार मनिश डाकावाई का जिन्होंने इसमें एक पेसा भी पूरा उसमें अपने लेटर उसमें लिखा भी कि भी आपने ब्लेक पैन से बनाया है बहुत बड़ा बनाया है और आजस्तान का नाम आगे लेकर जाओगे तो एक कलाकार के लिए और कैजी जब अपने स्टेट के जो सीम है वो है दी अपने काम को पसंद करके और एक पतर देते हैं तो बहुत बड़ा सभी है बिल्कुल सही है कलाकार को उसकी कलाका असली महनत आना तभी मिलता है जब लोग उसे अप्रिशियट करें तो मैं चाहता हूं कि आपसे हमने काफे सारी बाते गरी आपने कीमती समय में से हमें समय दिया मैं चाहता हूं कि हमारे जो जब ज़्यादा टाइम दें और कभी कभी अपने हार भी मिलती है ऐसा नहीं कि अब आवार्ड मिलें तो यह मानों की हो सकता है इतनी हार भी जेलनी पड़ी है और होता है तो इसे निरास नहीं हो और पेरेंस हैं तो भी बच्छों को मुख्का दें और उन लोगों से हैं उनको बताएं कि हमारा बच्छा इस टाइब में यहां आप जाना चाहता है इसमें इसको फैक नहीं है तो इसा कुछ देना पड़ेगा बच्छे हैं फोन में लगे रहते हैं गेम में तो मैं मानता हूं कि इतना टाइम में इन में नहीं देखे कुछ अधर इसके माता है माता जी है उनों ने जोप छोड़ के प्रोफेसर की उस पे जान दिया निए तो इपने पैरेंसे वो भी बच्छों पे जान दे जितना हो सके कोई ऐसा बच्छा है अपने ही बच्छा है कहीं आगे निकल जाए बिल्कुल मरी जी बहुत बहुत धन्यवाद हम हमसे बात करने के लिए और जितने भी अभी भावक और बच्चे इस इंटर्वी को सुन रहे थे मैं आप से भी कहना चाहूंगा कि जो बच्चे हैं उन्हें अपने आर्ट पे फोकस करना ज़रूरी है अगर आपको अंदर से लगता है कि आप कुछ कर सकते हैं अच्छा तो उ साथ में फोटो किचवाने के लिए आ जाते हैं और वो यही कहते हैं सब लोगों से कि हमने बहुत सपोर्ट किया तो आपको ज़रूरी है सबसे पहले अपने बच्चे के ऊपर बरोजा करने की अगर आपको लगता है कि आपका बच्चा दिल से चाहता है किसी आर्ट को फोल तो इसलिए अपने बच्चों पर बरोसा करना जरूरी है, ऐसे ही और कलाकारों से शेखवाटी के उन ऐसे लोगों से जिन्हों ने अपने च्छेत्र में बहुत अच्छे काम किये हैं, उन से सीकर संदेश के मादम से हम आपको मिलवाते रहेंगे, आप जुड़े रहें सीकर स संदेश के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद मानीशा. आपका भी जवाब अपने कीम्ति समय निकाल की, मेरे आठ को दी. धन्यवाद मानीशा.